बच्चों, आप सभी को इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने लेसन नंबर फाइव यानी Meetha Sangeet को पढ़ा था। इस वीडियो में पाठ के संबंधित शब्दार्थ यानी मीनिंग्स, पाठ के आधार पर रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए यानी फिल इन the blanks और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये सभी इस लेसन में पढ़ेंगे और ग्रामर पार्ट को भी पढ़ेंगे। बच्चों, पहले आप Hindi क्लास वर्क में बांसुरी का चित्र निकालिए, बाद में आप शब्दार्थ को लिखिए। बांसुरी यानी फ्लूट का चित्र अच्छे से निकालिए। पहले हम शब्दार्थ को पढ़ेंगे। शब्दार्थ में पहले आता है सुंदर। सुंदर का मतलब है खूबसूरत। क्या है? ब्यूटीफुल। सुंदर का मतलब है खूबसूरत। अभी दूसरा आता है बांसुरी। बांसुरी यानी एक बाजा, उसका मतलब है फ्लूट। क्या है? बांसुरी का मतलब है फ्लूट। तीसरा आता है शरारती। शरारती का मतलब है नटखट। नटखट यानी नॉटी। क्या है? शरारती का मतलब है नटखट। अभी चौथा आता है आनंद। आनंद यानी खुशी यानी डिलाइट। क्या है? आनंद का मतलब है खुशी। अभी पांचवा आता है हैरान। हैरान यानी चकित यानी अमेज्ड। बच्चों, आप अक्सर एक शब्द को सुनते हो, वह है आश्चर्यचकित। हैरान का मतलब है आश्चर्यचकित और अमेज्ड। क्या है? हैरान का मतलब क्या है? चकित। अभी छठा आता है गायब होना। गायब होना मतलब अदृश्य होना, not to be seen. क्या है? गायब होना का मतलब क्या है? अदृश्य होना। आखिर में आता है बेवकूफ़ी। क्या है? बेवकूफ़ी। उसका मीनिंग क्या है? मूर्खता यानी फुलिशनेस। अभी हम स्वाध्याय को पढ़ेंगे। स्वाध्याय का मतलब है एक्सरसाइज। उसमें पहले आता है पाठ के आधार पर रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए यानी fill in the blanks with the words from the lesson. उसमें पहले आता है रामपुर एक डैश गांव था। क्या है? रामपुर एक डैश गांव था। रामपुर एक सुंदर गांव था। क्या था? रामपुर एक सुंदर गांव था। पहले एक का आंसर है सुंदर। अभी दूसरा आता है भीड़ में एक शरारती डैश था। क्या है? भीड़ में एक शरारती लड़का था। क्या है? उसका आंसर था लड़का। भीड़ में एक शरारती लड़का था। आखिर में आता है मुझे किसी मिठास का डैश नहीं होता। क्या है? मुझे किसी मिठास का डैश नहीं होता। मुझे किसी मिठास का अनुभव नहीं होता। क्या है? मुझे किसी मिठास का अनुभव नहीं होता। उसका आंसर है अनुभव।
स्वाध्याय में दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, यानी आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। उसमें पहले आता है, बांसुरी से कैसा संगीत निकलता था? क्या है? बांसुरी से कैसा संगीत निकलता था? बांसुरी से Meetha Sangeet निकलता था। क्या है बच्चों? बांसुरी से Meetha Sangeet निकलता था। अभी दूसरा आता है, मीठा संगीत सुनकर लोग क्या बोले? क्या है? मीठा संगीत सुनकर लोग क्या बोले? उसका आंसर है, मीठा संगीत सुनकर लोग कहने लगे कितनी मीठी बांसुरी है। क्या है? मीठा संगीत सुनकर लोग कहने लगे कितनी मीठी बांसुरी है। अभी हम तीसरी प्रश्न को पढ़ेंगे। खुश होकर लोगों ने बांसुरी वाले से क्या विनती की? बच्चों, विनती का मतलब है रिक्वेस्ट। लोगों ने बांसुरी वाले से क्या रिक्वेस्ट की? इसका उत्तर है, खुश होकर लोगों ने बांसुरी वाले से यह कहा कि आप दो चार दिन यहीं ठहरिए। क्या है? खुश होकर लोगों ने बांसुरी वाले से यह कहा कि आप दो चार दिन यहीं ठहरिए। अभी चौथा आता है, संगीत की मिठास जांचने के लिए राधे ने क्या किया? जांचना यानी इन्वेस्टिगेट करना, ढूंढना। क्या है? जांचने का मतलब है ढूंढना यानी इन्वेस्टिगेट करना। संगीत की मिठास ढूंढने के लिए राधे ने क्या किया? इसका उत्तर है, संगीत की मिठास जांचने के लिए राधे ने बांसुरी को जीभ से चाटा। क्या है? संगीत की मिठास जांचने के लिए राधे ने बांसुरी को जीभ से चाटा। अभी पांचवा आता है, मिठास न मिलने पर राधे ने क्या किया? क्या है? मिठास न मिलने पर राधे ने क्या किया? मिठास न मिलने पर राधे ने बांसुरी को गांव के बाहर फेंक दिया। क्या किया? मिठास न मिलने पर राधे ने बांसुरी को गांव के बाहर फेंक दिया। बच्चों, और एक बार प्रश्नोत्तर को पढ़ेंगे। पहले आता है, बांसुरी से कैसा संगीत निकलता था? बांसुरी से Meetha Sangeet निकलता था। दूसरा आता है, मीठा संगीत सुनकर लोग क्या बोले? मीठा संगीत सुनकर लोग कहने लगे कितनी मीठी बांसुरी है। तीसरा आता है, खुश होकर लोगों ने बांसुरी वाले से क्या विनती की? खुश होकर लोगों ने बांसुरी वाले से कहा कि आप दो चार दिन यहीं ठहरिए। चौथा आता है, संगीत की मिठास ज-, जांचने के लिए राधे ने क्या किया? संगीत की मिठास जांचने के लिए राधे ने बांसुरी को जीभ से चाटा।
आखिर में आता है, मिठास न मिलने पर राधे ने क्या किया? मिठास न मिलने पर राधे ने बांसुरी को गाँव के बाहर फेंक दिया। अभी हम प्रश्न तीन को पढ़ेंगे। प्रश्न तीन में आता है, उचित प्रत्यय का प्रयोग कीजिए, यानी यूज द करेक्ट प्रीपोजिशन. बच्चों, इस प्रश्न में हम ने, को, पर, से, का, में, के और आदि प्रत्ययों को सही जगह पर प्रयोग करेंगे। उसमें पहला आता है, राजेश बस डैश में बैठ गया। क्या है? राजेश बस डैश में बैठ गया। राजेश बस में बैठ गया। राजेश बस में बैठ गया। और दूसरा आता है, किताब मेज डैश है। क्या है? किताब मेज डैश है। किताब मेज पर है। अभी तीसरा आता है, मोटे लड़के डैश नाम सुनील है। क्या है? मोटे लड़के डैश नाम सुनील है। मोटे लड़के का नाम सुनील है। अभी आखिर में आता है, राम डैश रोटी खाई। क्या है? राम डैश रोटी खाई। राम ने रोटी खाई। क्या होता है? राम ने रोटी खाई। अभी हम ग्रामर पार्ट को पढ़ेंगे। ग्रामर पार्ट में लिंग के बारे में दिया गया है, कुछ उसके बारे में जानकारी लेंगे। बच्चों, पहले हम लिंग, लिंग यानी जेंडर के परिभाषा पढ़ेंगे, यानी डेफिनेशन को पढ़ेंगे। शब्द के जिस रूप से स्त्री या पुरुष जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। स्त्री यानी फीमेल, पुरुष यानी मेल जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। बच्चों, आपके स्क्रीन पर जो दिख रहा है वह है लिंग यानी जेंडर के भेद। उसमें पहले आता है पुल्लिंग। पुल्लिंग यानी इंग्लिश में मस्क्यूलाइन जेंडर कहते हैं, यानी मेल। और दूसरा आता है स्त्रीलिंग यानी फेमिनाइन जेंडर। इंग्लिश में क्या कहते हैं उसको? फेमिनाइन जेंडर यानी फीमेल। बच्चों, लिंग में दो प्रकार के होते हैं। पहले आता है पुल्लिंग। पहले हम पुल्लिंग के बारे में जानकारी लेंगे। शब्द के जिस रूप में पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। क्या है? शब्द के जिस रूप में पुरुष यानी मेल जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। उदाहरण यानी एग्जाम्पल के रूप में कुत्ता यानी कुत्ता, बंदर आदि।
अभी हम लिंग के दूसरे प्रकार यानी स्त्रीलिंग यानी फेमिनाइन जेंडर को पढ़ेंगे। शब्द के जिस रूप में स्त्री जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। यानी शब्द के जिस रूप में स्त्री यानी फीमेल जाति का बोध होता है उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। उदाहरण यानी एग्जाम्पल के रूप में कुत्ता का स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? कुतिया। बंदर का स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? बंदरिया आदि। बच्चों, अभी हम व्याकरण विभाग में पहली क्वेश्चन को पढ़ेंगे यानी पहली प्रश्न को पढ़ेंगे। वह है लिंग बदलिए यानी चेंज जेंडर। उसमें पहले आता है राजा। बच्चों, राजा कौन सा लिंग में है? राजा पुल्लिंग में है। उसका स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? रानी। क्या है? राजा का स्त्रीलिंग रूप क्या है? रानी। और दूसरा आता है लुहार। लुहार यानी ब्लैक स्मिथ। क्या है? लुहार का मतलब है ब्लैक स्मिथ। लुहार पुल्लिंग रूप में है। इसका स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? लुहारिन। क्या है? लुहार का स्त्रीलिंग रूप है लुहारिन। अभी तीसरा आता है बकरा। बकरा कौन सा लिंग में है बच्चों? बकरा पुल्लिंग में है। उसका स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? बकरी। क्या है? बकरा, बकरी। चौथा आता है कुत्ता। क्या है? कुत्ता यानी पुल्लिंग। उसका स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? कुतिया। क्या है? कुत्ता, कुतिया। पांचवा आता है भेड़ यानी शीप। उसका स्त्रीलिंग रूप क्या होता है? भेड़ा। क्या है बच्चों? भेड़ का स्त्रीलिंग रूप क्या है? भेड़ा। भेड़, भेड़ा। आखिर में आता है मोरनी। क्या है? पीहन। क्या है उसका? पीहन। मोरनी स्त्रीलिंग रूप में है। उसका पुल्लिंग रूप क्या होता है? मोर, पीकॉक। क्या है बच्चों? मोरनी, मोर। क्या है? मोरनी का पुल्लिंग रूप क्या होता है? मोर। अभी हम प्रश्न दो को पढ़ेंगे। प्रश्न दो में आता है लिंग पहचानिए यानी आइडेंटिफाई the gender. सिर्फ हमें कौन सा लिंग में है वो बताना है। उसमें पहले आता है दास। बच्चों, दास कौन सा लिंग में है? दास पुल्लिंग है। क्या है? दास पुल्लिंग में है। अभी दूसरा आता है पुजारी। कौन सा लिंग में है? पुजारी पुल्लिंग में है। क्या है? पुजारी पुल्लिंग में है। तीसरा आता है देवरानी। क्या है? कौन सा लिंग में है देवरानी? स्त्रीलिंग में है। क्या है? स्त्रीलिंग में है। देवरानी स्त्रीलिंग में है। अभी चौथा आता है शिक्षक। क्या है? शिक्षक। शिक्षक कौन सा लिंग में है? पुल्लिंग में है। शिक्षक पुल्लिंग। अभी पांचवा आता है धोबी। क्या है? धोबी। धोबी कौन सा लिंग में है? पुल्लिंग। क्या है? पुल्लिंग।
आखिर में आता है छात्रा। छात्रा स्त्रीलिंग में है। छात्रा क्या है? स्त्रीलिंग में है। छात्र उसका पुल्लिंग रूप है। इस प्रश्न से हमारा यह पाठ यानी Meetha Sangeet समाप्त होता है। धन्यवाद।